नमस्कार, मैं हूं आपकी अपनी Life Designer Acharaya Jeetu Singh। बात हमेशा हम करते हैं हर महीने के पंचांग की, यानी हर महीने में कौन-कौन सा त्योहार आपका पड़ता है ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और जब भी हम ऐसी चीज़ें समझ जाते हैं कि किस तारीख को, किस तिथि को कौन सी चीज़ आपको करनी है, कौन सी चीज़ आपको नहीं करनी है, तो यकीन मानिए आपको ये मालूम पड़ जाता है कि इस तिथि को अगर मेरा ये काम होगा तो डेफिनेटली सही तिथि सही समय पर जिस भी कार्य को करते हैं वो फलीभूत होता ही है, यानी वो काम आपका परवान चढ़ता ही है। तो ऐसे में सही तिथि का ज्ञान होना चाहिए, सही समय का ज्ञान होना चाहिए कि किस तारीख को कौन सा त्योहार पड़ रहा है, कौन सा व्रत पड़ रहा है, क्योंकि अक्टूबर के महीने में बहुत सारे व्रत त्योहार होते हैं। खास करके नवरात्रि का तो मेन त्योहारों का ये महीना हुआ ही है। तो ऐसे में शारदीय नवरात्र हर कोई भक्त जो माता के भक्त होते हैं वो बेहद बेसब्री से माँ के दर्शन के इंतजार कर रहे होते हैं। और ऐसे में वो चाहते हैं कि हम अगर किसी भी त्योहार को मनाएं, किसी भी पूजा रिचुअल को करें और हमारी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाए। यकीन मानिए आपको सही तारीख ही बताएंगे ताकि आप सारी विधियां प्रॉपर टाइम पर ही कर सकें। अक्टूबर का महीना किस तारीख को कौन सा त्योहार पड़ने वाला है नोट करना शुरू कर दीजिए और उसी तरीके से उसी तिथि को उसी तारीख को ही आप त्योहार को मनाइएगा और साथ के साथ पूजा विधियां भी उसी तरीके से ही कीजिएगा। एक अक्टूबर की बात करते हैं तो आश्विन पूर्णिमा का व्रत। दो अक्टूबर की बात करते हैं तो महात्मा गांधी जयंती शुक्रवार का दिन है। तो ऐसे में सारी फैमिलीज ये ध्यान रखिएगा, अपने बच्चों को हमारी संस्कृति, हमारी सभ्यता, हमारे रिचुअल्स, हमारे वैल्यूज के बारे में जरूर डिस्कस कीजिएगा। चार अक्टूबर की बात करते हैं तो वक्रीय मंगल, मंगल यानी जो उल्टी चाल में है, मीन राशि में होंगे। पांच अक्टूबर की बात करते हैं तो सोमवार का दिन है, संकष्टी चतुर्थी यानी श्री गणेश चतुर्थी व्रत।
अब बात आती है 11 अक्टूबर की। तो एक एक चीजें हम आपको बहुत ही फाइन तरीके से बता रहे हैं ताकि आप बहुत अच्छे से जान पाए कि आपको किस तारीख को किस रिचुअल को मनाना है। 11 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो रविवार का दिन है। रवि पुष्य योग, ये अति उत्तम योग होता है किसी भी कार्य को जो आपका काफी पेंडिंग समय से कार्य है जो नहीं हो रहा, आपको लगता है कि ये टलता जा रहा है, आगे बढ़ता जा रहा है, वो और बढ़ता जाएगा या पता नहीं क्या एक डर वहम रहेगा, तो यकीन मानिए रवि पुष्य योग में अगर आप उस कार्य को शुरुआत दोबारा से कर देते हैं तो वो काम आपका जरूर पूर्ण हो सकता है। 13 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो मंगलवार का दिन है, परम एकादशी, पुरुषोत्तम एकादशी व्रत। पुरुषोत्तम मास यानी मल मास जिसे आप कहते हैं, ये पुरुषोत्तम मास के नाम से भी जाना जाता है। इसमें दो एकादशियां पड़ती हैं, पहली एकादशी हो चुकी है और दूसरी एकादशी जो है वो 13 अक्टूबर की है। तो ये एकादशी व्रत भी जरूर रखिएगा क्योंकि इस महीने की दोनों एकादशियां भगवान विष्णु को अर्पित हैं। वैसे भी तो सारी एकादशियां भगवान विष्णु को ही अर्पित होती हैं, लेकिन इस माह का, इस महीने का खास खास महत्व होता है। ऐसे में कहा जाता है कि कई गुना ज्यादा फल मिलता है जब भी हम किसी भी पॉजिटिव रिचुअल को करते हैं या फिर कोई व्रत रखते हैं, दान भी करते हैं, तो उसका बहुत गुना फल मिलता है आपको। बुध वक्रीय हो जाएंगे, मार्गी थे बुध लेकिन वक्रीय हो जाएंगे यानी बुद्धि के लॉर्ड हैं, तो फैसले जरा सोच समझ करके लीजिएगा। 14 अक्टूबर की बात करते हैं तो बुधवार का दिन है, प्रदोष व्रत है। इस व्रत को भी आप जरूर रखिएगा क्योंकि ये व्रत भी मल मास यानी अधिक मास के बीच का व्रत है, तो ऐसे में आपने इस व्रत को भी जरूर रखना है, बहुत सारे कष्टों से आप बचते हैं। 15 अक्टूबर की बात करते हैं तो गुरुवार का दिन है, मासिक शिवरात्रि। ये बहुत उत्तम शिवरात्रि होती है। मासिक शिवरात्रि में भगवान भोलेनाथ की आराधना बहुत दिल खोल करके करनी चाहिए। और कहा जाता है कि जिन बच्चों की शादी नहीं हो रही होती, विघ्न होते हैं, तो उन्हें मासिक शिवरात्रि का व्रत जरूर रखने चाहिए। अब आती है बात कि 16 अक्टूबर की बात करते हैं तो शुक्रवार का दिन है, आश्विन अधिक अमावस्या यानी अधिक मास मल मास समाप्ति, और अगले दिन ही आगमन हो जाएगा माता रानी का। यानी 17 तारीख की, 17 अक्टूबर की बात करते हैं तो शनिवार का दिन है, शरद नवरात्रि का दिन है, यानी शारदीय नवरात्रि कहते हैं। बहुत ही उत्तम दिन होते हैं ये माता रानी को मनाने के, यकीन मानिए।
हर तरीके की विधियां अगर आपने सही विधि विधान से की हैं, यकीन मानिए माता रानी आपको आशीर्वाद जरूर देती है। और ये अति उत्तम नवरात्र होते हैं शारदीय नवरात्र। ऐसे में व्रत, अर्चना, पूजा पाठ, जप, तप, दान, रिचुअल्स ये सारे करने चाहिए। नवरात्रि की जब बात आती है तो नवरात्रि में हम लोग खास विधियां बताने वाले हैं कि खास विधियों में, खास समय की पूजा में आपको क्या मिल सकता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। बहुत सारे नक्षत्र योगों पर बात करूंगी मैं, तो वो भी आपने वीडियोस को, मेरी सारी वीडियोस यूट्यूब पर होंगी, आपने सारी वीडियोस नवरात्रि की वीडियोस को देखना ही है। फिर आती है बात कि 18 अक्टूबर यानी 17 अक्टूबर को तो घट स्थापना भी हो गई, पहला नवरात्र भी हो गया, माँ का आगमन भी हो गया। अब 18 अक्टूबर द्वितीय नवरात्र यानी दूसरी नवरात्रि, 19 अक्टूबर यानी तीसरी नवरात्रि और 20 अक्टूबर चौथी नवरात्रि, 21 अक्टूबर है पांचवी नवरात्रि और 22 अक्टूबर को है आपका गुरुवार का दिन है, माँ सरस्वती की पूजा भी है और छठी नवरात्रि भी है। 23 तारीख की बात करें तो सातवीं नवरात्रि और उसी दिन ही सातवीं नवरात्रि के उपरांत ही अष्टमी तिथि पड़ रही है। 24 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो आपको अगर अष्टमी पूजा करनी है तो आपने 24 तारीख की करनी है। अष्टमी पूजा में आप कन्या पूजन करते हैं, अपने कुछ लोग अष्टमी पूजा के बाद ही व्रत का पारण कर देते हैं, तो उन लोगों को 24 तारीख की, अक्टूबर की 24 तारीख को ही करनी चाहिए अष्टमी पूजन, यानी कन्याएं जो हैं आपको 24 तारीख को बिठानी चाहिए अष्टमी की पूजा के लिए। फिर आती है बात के 25 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो 25 अक्टूबर में पड़ता है राम नवमी भी, यानी नवमी के उपरांत दशमी तिथि भी लग जा रही है। तो ऐसे में आपने नवमी की जो पूजा करनी है वो आपको 25 तारीख की सुबह सुबह ही कन्याएं बिठा लेनी चाहिए 7:30 बजे से पहले पहले, क्योंकि उसके उपरांत ही हमने नवमी और दशमी का कॉम्बिनेशन बता रहे हैं आप। लेकिन अगर आप सुबह सुबह पूजा कर लेते हो तो अति उत्तम फल देगी आपको। 26 अक्टूबर की अगर हम बात करते हैं तो माँ दुर्गा का विसर्जन किया जाता है, यानी दुर्गा पूजा जो लोग करते हैं वो लोग 26 तारीख को ही विसर्जन करेंगे। 27 अक्टूबर की अगर बात करते हैं तो मंगलवार का दिन है, पापांकुशा एकादशी है, आपके हर कष्टों से मुक्ति की एकादशी है। अनजाने में कोई भूल चूक हुई है, अगर आप इस व्रत को रखते हैं तो आपकी उस भूल चूक की क्षमा याचना के लिए सबसे उत्तम दिन माना जाता है ये।
लेकिन जो अनजाने की भूल है, जो जानबूझ की की हुई भूल है, उसकी क्षमा कभी भी नहीं होती है, ये याद रखिए। दूसरे को सताना, दूसरे को परेशान करना, जानबूझकर, अनजाने में होना या जानबूझकर होना, ये दोनों चीजों में बहुत फर्क होता है। तो पापांकुशा एकादशी की जब बात कर रहे हैं तो जो अनजाने में ऐसी बातें हुई है उनकी क्षमा याचना का दिन है। तीस तारीख की अगर हम बात करते हैं तो शरद पूर्णिमा, जो शरद पूर्णिमा बहुत उत्तम पूर्णिमा होती है, बहुत बड़ी बड़ी विधियां की जाती है, चंद्रमा के खास करके दर्शन किए जाते हैं, चंद्रमा के भोग लगाए जाते हैं, शरद पूर्णिमा का व्रत रखा जाता है। ऐसे में ज्यादातर लोगों की कुंडली में अगर चंद्रमा की स्थिति खराब होती है तो उन्हें शरद पूर्णिमा के चांद के दर्शन जरूर करने चाहिए, खीर का भोग जरूर लगाना चाहिए। बहुत ही उत्तम समय होता है जब आप अपनी सारी एनर्जीज को पॉजिटिव कर सकते हैं, यानी आप सारी नेगेटिव एनर्जीज को बस्ट करते हुए पॉजिटिव एनर्जीज की तरफ आप अपना कदम बढ़ा सकते हैं। शरद पूर्णिमा की अगर हम बात करें तो दो बजकर के सत्तावन मिनट से तीस तारीख को ये शरद पूर्णिमा लग जाएगी, यानी पूर्णिमा तिथि लग जाएगी। और शाम को अगली सुबह यानी अगली दोपहर यानी पांच बजकर के अठतीस मिनट तक की है। तो रात की अगर हम बात करते हैं पूर्णिमा की रात की, तो तीस तारीख को ही शरद पूर्णिमा आपको मनानी चाहिए। और फिर आती है इकतीस तारीख की भी, जब हमने कहा कि शाम के पांच बजकर के अट्ठावन मिनट तक की पूर्णिमा है इकतीस तारीख को, तो ऐसे में कुछ लोग शरद पूर्णिमा का व्रत इकतीस तारीख को भी रख सकते हैं। लेकिन चंद्र दर्शन अगर आपकी महत्वता को समझना चाहते हैं तो तीस तारीख के ही चंद्र दर्शन कीजिएगा, वही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि शाम को इकतीस तारीख को पांच बजकर के अट्ठावन मिनट में पूर्णिमा तिथि समाप्त हो जाएगी। तो चंद्रमा का महत्व होता है पूर्णिमा के दिन का। तो ऐसे में आपने जो भी विधियां करनी है शरद पूर्णिमा की, आपको तीस तारीख को ही कर लेनी चाहिए। तो देखा दर्शकों आपने सभी ने कि कैसे आपने त्योहार किस दिन पूजा व्रत तिथियां ये मनानी है। जब जब हम सही तरीके से सही समय पर किसी भी विधि को करते हैं उसके फल में डबल बढ़ोतरी होती है, यानी दो गुना तो बढ़ोतरी होती ही होती है, इनफैक्ट चार गुना बढ़ोतरी तक की संभावनाएं होती है। तो ऐसे में सही समय पर ही आप ये सारी विधियां कीजिएगा, खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, पॉजिटिव रहिएगा। आप लोगों ने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ज़रूर कीजिएगा, बहुत सारे लोगों तक इस चैनल को शेयर भी कीजिएगा। और साथ के साथ नवरात्रि के बाद ही आपका जो दीपावली का समय होता है वो घर, घर के अंदर धन की बढ़ोतरी का समय होता है। धनतेरस और दीपावली ये ऐसे अवसर होते हैं, कहा जाता है कि इस समय अगर कुछ खास विधियां धन के लिए की जाती हैं तो वो जरूर आपके जीवन में पूरा साल खुशियां की दस्तक देती रहती हैं।
धन पोटली यानी मणि दीपक और मणि पोटली, इसका आपने जरूर बुकिंग करा लीजिए और अपने घर में सुख समृद्धि और संपन्नता जरूर लेकर के आइए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।